हेलो रिवान, वेलकम टू फार्मा रोक्स यूटूब चैनल, फार्मा रोक्स की यूटूब एज़ू किसले चैनल में आपका स्वागत है आज की वीडियो लेक्चर में हम डेटेल में स्टेडी करेंगे बैटने सॉल इंजेक्शन के बारे में बैटने सॉल के बारे में तो एक्स्पेट लेक्चर वायमर सर, असेस्टम प्रोफेसर और फाउंडर ओफार्मा रोक्स, थेंक्यू पर बीन फार्मा रोक्स फेमिली अपडेटेट रिए फार्मा रोक्स के साथ, एक्सेस करें स्टडी माटरियल टेस सीरीज असाथ हो साथ बैटने सॉल इंजेक्चन के बारे में, तो बैटने सॉल इंजेक्चन के अंदर जो मेडिकेशन है, वो है बीटा मीथाजोन है, कि जो एक स्टेरोइडल एंटी इंफ्लैमेटरी ड्रग है, और ये बहुत सार अलग-अलग डिसीज और डिसॉडर्स के ट्रीटमेंट में और सॉल्ट कंपोजिशन इसके अंदर है, वो है बीटा मीथाजोन और ग्लेक्सो स्मितलाइन फार्मासिटिकल इसके मेनुफेक्चर के जिसको सॉल्ट में हम जीएस के कहीते हैं, और जीएस के एक ब्रिटिस मल्टिनेशनल फार्मासिटिकल कंपने की जिसका हेड़क्वार इंगलेंड के अंदर है, तो यहाँ पे इन्जेक्शन के लेबल के अंदर देखो, तो लिखा है कि, अगर एक एमल जितना मेडिकेशन किसी पेसन को डिलीवर किया जाते है, तो उसके अंदर चार मिलिग्राम जितना बीटा मितासन उसके अंदर प्रिजन्ट होता है और फिनल होता है उसके अंदर 0.5% as a प्रिजर्वेटी तो यह हुगा इंजेक्शन का कमपोजिशन और खास कर यह इंजेक्शन जो है वो इंट्रा मस्कलर रिउट से जो है वो लगाया जाता है पेशन को तो अब बात आती है कि प्रेगनंसी के दौरान बैटनेस और इंजेक्शन को क्यों लगाया जाता है तो वो आप समझे यहाँ पे अच्छे से तो जब हाई रिस्क होता है प्रिटम बर्थ का जिसका मतलब है पुर्वा प्रसव की स्थिती और वो एक रिस्क में है कि जो नॉर्मल हम समझते कि जो पुरा प्रेगनंसी का जो पिरियड होता है तो वो होता है टोटल 40 विक का पर अगर प्रिटम प्रिटम मतलब कि ऐसी कंडिशन के अगर 32 से लेकर 35 विक के प्रेगनंसी के दोरान ऐसा है कि प्रिटम बर्थ हो सकता है बेबी का और ऐसी कंडिशन में कई बार ऐसा होते कि जो बच्चे की जो लंग्स होते हैं उसके फेपडे जो होते हैं वो अच्छे से ड्यावलप नहीं होते हैं साथ उसाथ जब आप सोनोग्राफी वगरा करवाते हैं अल्ट्रा साउंड वगरा करवाते हैं या फिर 3D अल्ट्रा साउंड वगरा करवाते हैं रूस वक चेक करते तो पता चलता है कि कई बार बच्चे का वेट भी कम होता है as well as उसके जो lungs होते हैं वो develop नहीं होते साथ उसाथ कई बार heart अच्छे से develop नहीं हुआ होता lungs मलब कि उसके फेपडे और brain भी अच्छे से वो समय में develop नहीं होते कि जो 32 से लेकर 35 week का pregnancy का जो period अगर उस समय में अगर baby birth होता है तो ये कुछ complication हो सकते तो अगर आपके gynecologist को ऐसा लगता है कि baby का जो है वो birth preterm हो सकता है पूर्व प्रसव के सितिय तो उस वक्त वो ये injection लगाता है कि जिससे baby के lungs वगिरा जो हो अच्छे से develop हो कई बार ऐसा भी होता है कि जो membran होता है वो rupture हो जाता है कि यहाँपर आप देखो कि placent आप यहाँपर देख सकते हैं फिर umbilical cord यहाँपर देख सकते कि यह BB के आसपास umbilical cord है यह वाला fetus देख सकते है और अंदर जो होता है वो amniotic fluid होता है और यह amniotic sick और उसके आसपास रहा है एक membrane तो कई बार क्या होता है कि कुछ reasons के करण यह membrane भी जो है वो कई बार rupture हो जाते कि जिसके करण अंदर जो है वो जो हम normal language में कहीते है कि जो पानी कम हो जाना तो ऐसे condition में कई बार baby जो है वो अंदर अच्छे से develop नहीं हो पाता और जब ऐसे condition होते हैं तो अगर पहले से आपके गाइनोकिलोजिस्ट ऐसे अंदाज लगा लेते कि ये प्रॉब्लेम साइध हो सकती है तो उस वक्त वो 32 से लेकर 35 विक्स के जो प्रेगनसी के दोरान बैटनेस और इंजेक्शन को जो वो सिर्फ ऐसी कंडिशन की जहाँ पे आप अल्ट्रा साउंट रिपोर्ट वगएरा करवाते हैं और ऐसा पता चलता है कि बेबी की ग्रोथ अच्चे से नहीं हो रही तो ही ये इंजेक्शन को जो वो प्रिस्क्रेब किया जता है वरना अगर बेबी की ग्रोथ अच्चे है कोई भी कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है तो उस वक्त ये इंजेक्शन को लगाने की ज़रूरत नहीं रही थी तो बात यह है कि अगर आपका बेनेफीट्स ज्यादा है रिस्क के कंपेर में और ऐसी कंडिशन के जहाँ पे बेबी को बचाना जरूरी है तो ऐसी कंडिशन में बैटनेसल इंजेक्शन को जो वो लगाया जाता है तो यह खास पॉइंट आप समझेए कि जो रिस्क ह होता है एक प्रीटर्म बेबी का और प्रीटर्म लेबर का तो उसको जो है वो रिड्यूस करने के लिए यह इंजेक्शन खास कर यूस किया जाता है और वो अब अन्दाजित हम देखे तो बारा मिलिग्राम जितना बैटनेसल जो है वो as a ideal doses जो लगाया जाता है कि दो जो गटनेसल के प्रेगनसी के अलावा भी उसके क्या यूज हो सकते तो यह एक anti-inflammatory medication है खास कर कि जो एक steroid एर anti-inflammatory medication कही जाती है यह एक इसी powerful medication है कि दुसरे भी बहुत सरे complications के अंदर यह medication को जो यूज किया जाती है तो especially जो आहाँ पे inflammation होती है सुजन होती तो ऐसे condition को ठ पीक करने के लिए उसको प्रिवेंट करने के लिए बैटनेस ओल यूज़ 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 य रही है, swelling हो रही है, या फिर आपकी आखों के अंदर पेन हो रहा है किसी भी surgery के बाद, तो यह सभी medical conditions में madness or use के जाद है, फिर जो allergic reactions होती है, dermatological reactions, endocrine disorders, gastrointestinal disease, hematological मलब कि आपके blood के related कुछ problem है, neoplastik disease वगेरा है, फिर nervous system से जुड़ी बीमारिया होती है, ophthalmic diseases, renal disease मलब कि जो kidney के related होती है, फिर हमारे respiratory tract के से जुड़ी दिविमारिया, rheumated disorders, तो बहुत सारे से number of medical condition से कि जिसके अंदर badness or injection को use किया जाता है, उसकी price हम देखे latest, तो आखरी जो 9 August के आसपास के हम price देखे, तो वो थी रूपीस, 5 रूपीस कि अगर आप ये एक injection purchase करते हैं, सिर्फ एक ही ये वाला, तो उसकी price रहेगी, 5 रूपीस अगर आप 8 injection लेते तो वो 40 रूपीस के price में जो अवेलेबल होते हैं, तो काफी affordable injection है, बाकिया हम उसके dose की बात करें, तो 4 mg पर ml solution रहता है injection के अंदर, कि अगर ये एक ml जितना patient को intramuscularly inject किया जाता है, तो 4 mg जितनी drug उसके body के अंदर जो ही वो inject होगी, फिर adult dose की हम बात करें, तो 4 से लेकर 20 mg जितना beta-methasone, जो वो administer किया जाता है, और वो भी proper slow IV infusion से दिया जाएगा, या फिर half से लेकर 1 minute के टाइम में अगर आप देते हैं, तो इस तरह से proper slowly ये injection दिया जाता है, इंटramuscular root से भी ये injection जो दिया जाता है, और repeated कियर सकते हैं, तीन से चार टाइम ये dose को 24 hours के अंदर, तो ये खास समझे कि 4 से लेकर 20 mg जितना dose पर डे आप जो इसका दे सकते हैं, तो मतलब 1 ml से लेकर 5 ml तक ये medication जो वो inject कर सकते हैं patient को, बाकि हम बात करें उसके pediatric dose की, तो pediatric के लिए सिर्फ फर सिर्फ 1 mg मतलब कि 0.25 ml जितना inject किया जाता है, फिर एक से लेकर 5 साल की age है, बच्चे की तो 2 mg जितना मलब कि 0.50 ml जितना medication आप उसको दे सकते हैं, अगर 1 year तक की age है, तो 1 mg मलब कि 0.25 ml 6 से लेकर 12 साल की age है, बच्चे की तो उस वक्त आप 4 mg जितना उसको per day वो दे सकते हैं, कि around 1 ml तो और ये dose जो आप रिपीट कर सकते हैं 24 hours के अंदर 3 से लेकर 4 टाइम तो प्रापर patient के conditions के according to ये dose जो जो दिया जाता है, कि minimum आप 1 ml या फिर 0.25 ml बच्चे के age के according to, कि जो यहाँ पर describe है, उसके according to दे सकते हैं बाकि उसके mechanism के बात करें तो ये का करते हैं, कि जो pain के लिए जो responsible mediators होते हैं, सुजन के लिए जो related mediators होते हैं, उनको block करके ये अपने pharmacological action देती है, तो especially जो सुजन के mediators या फिर inflammation के mediators कहे जाते हैं, उनको block करके badness or injection जो अपना काम करता है, बाकि उसके कुछ side effects देखे, तो जब किसी को ये injection लगा जाते हैं, तो injection side पे reactions आ सकती है, जैसे की injection side पे pain हो सकता है, swelling readiness जैसा हो सकता है, insomnia मनलब के आपको लाद को late तक नेंद नहीं आएगी, vertigo मनलब की चक्कर आ सकते है, weight gain मनलब के आपका वजन बढ़ सकता है, ये injection लेंद के बाद skin healing जो है, इंपैर हो सकते है मनलब की, जो कई बार जो हमारे healing की process होती है, गाव जो सूख जाते हैं वो process होती है, तो वो delay हो सकती है, depression में कुछ patient जाते है, hypertension मनलब की उनका blood pressure, hypertension मनलब की लगाए जाते हैं तो आपकी बूक जो है वो बड़ेगी, increased appetite जो का आज़ता है, electrolyte आपके body में imbalance हो जाएगा neurological disorder होते है abnormal hair growth होती है, फिर blood sugar level increase हो सकता है bone या फिर muscle या फिर joint pain होता है, gastrointestinal disorder as well as skin के related बीमारिया हो सकती है contraindications के बाद करे तो pregnancy के दौरान दूसरे trimester में unsafe है कि जो first trimester जो कहा ज़ता है और second trimester तो उसमें ये injection को use नहीं करते और third trimester में भी अगर आप use करते हैं, तो जैसे मैं आपको आगे समझाए कि risk के compare में benefits ज़्यादा है कि आपकी risk जो है वो कम है और benefits जो है आपको ज़्यादा मिल रहा है तो ऐसी condition में badness all injection को pregnancy में लगा जाथा कि ऐसी condition के जहाँ पे preterm preterm birth का की मतलब कि पूर्व प्रसव के स्थिती में है pregnancy में use करते हैं फिर kidney disease के जो patient होते कि जनको kidney related बीमारी है उनको भी proper precautions के साथ ये injection लगा जाता है फिर अगर किसी को allergy हो जाती है बीटा मिठा सोन से तो भी ये injection नहीं लगा दे फिर TB inactive है या फिर उसका treatment अभी चल रहा है या फिर proper treat नहीं हुआ है TB active condition है TB की तो भी ये injection ना use करे हर्पिस inflex का infection मेलब कि viral infection है हर्पिस का तो भी ये injection आप use ना करे और infection है due to the fungus की fungus के करण food के करण infection में यूज नहीं किया जाता जो हर्पिस हो जाते है उसमें भी यूज नहीं किया जाता और thyroid hormone आपके बहुत ही low है तो ऐसे condition में भी betnesol injection को नहीं लगा थे तो यह थी detail जान करें betnesol के तो ऐसे सिखे दवायों के basic use के बारे में dose side effect warning and contraindication एक साल तक affordable price में farmer rocks के आप उपर download करें आप farmer rocks और सिखे दवायों के basic use के बारे में disease and medicines के बारे में whatsapp कर सकते है 9016312020 पे link आपको description box के अंदर मिल जाएगी या फिर 9016312020 पे आप call या whatsapp कर सकते है good luck and all the best